मित्रों, आजकल बहुत सारे लोग मुझसे पूछ रहे हैं यूट्यूब पर कि कितने घंटे पढ़ाई करें कि एग्ज़ाम क्वालिफाई हो जाए। कोई भी एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के लिए दोस्तों कोई निर्धारित समय नहीं होता कि आप दिन में तीन घंटे पढ़िए और वो एग्ज़ाम क्वालिफाई हो जाएगा। आप जितना अपना मैक्सिमम दे सकते हैं, जितना पढ़ सकते हैं पढ़िए, जितना टाइम दे सकते हैं दीजिए। और अगर आप सोचेंगे कि मैं एग्ज़ाम में इस साल बैठ रहा हूँ, सब इसी साल फाइनल हो जाएगा, तो बहुत लोगों का हो जाता है, लेकिन बहुत लोगों का नहीं हो पाता है। तो आपको निरंतर प्रयास करना है और अपने लिए दो तीन साल का समय निकालना है। थोड़ा टाइम लगता है जब आप बड़े एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करते हैं तो उसको क्रैक करने के लिए आपको एक बार पूरी तरीके से एकेडमिकली और मेंटली दोनों तरीके से प्रिपेयर होना पड़ता है और उसके बाद ही आप एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर पाते हैं। तो मेरी ये सलाह है कि आप कितने घंटे पढ़ना है, कितने साल में हो जाएगा, इस चक्कर को छोड़ करके सबसे ज़्यादा इस पे फोकस करिए कि आप कितना ज़्यादा से ज़्यादा समय अपने आप को और अपनी पढ़ाई को दे सकते हैं। यही आपको सफलता की तरफ ले जाएगा।